हेलो दोस्तों, मैं Rahul Ranjan study India Adda digital way of learning में स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, इस चैनल पे continue classes group D, NTPC साथ ही साथ जेई का क्लासेस चल रहा है दोस्तों, जिसमें मैं बता देना चाहता हूं ये जो वीडियो है ग्रुप डी और एनटीपीसी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये सीरीज चल रहा है जिसमें हम लोग जीके एंड जीएस का महत्वपूर्ण टॉपिक को डील कर रहे हैं। जो क्वेश्चन आरआरबी और रेलवे के एग्जाम में जितने बार क्वेश्चन जो ज्यादा मोस्ट रिपीटेड होते हैं वही का सीरीज है। इसका जो है पार्ट 6 है, ध्यान दीजिएगा पार्ट 6 है, जिसमें भी हम लोग लगभग 50 से 60 क्वेश्चन को देखेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें आपको साइंस का physics, chemistry, biology and history, geography, polity, ये सभी से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलेंगे दोस्तों। मिक्स क्वेश्चन है क्योंकि इसमें स्पेशली आप लोगों के लिए ये जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कलेक्ट करके बनाया जाता है। और जो नया स्टूडेंट है उन लोगों को बता दूं, इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर के देख सकते हैं, यहाँ पे प्रत्येक टाइप के जो है ग्रुप डी, एनटीपीसी और साथ ही साथ जेई का आपको स्पेशल वीडियो मिल जाएगा। और जो नया स्टूडेंट है चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा क्योंकि घंटी के बेल आइकन ऑन रहेगा तभी इस चैनल पे जो भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होता है उसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचेगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक दिल से लाइक कर दिया कीजिए दोस्तों, क्योंकि आप लोगों के लिए मेहनत करके स्पेशल वीडियो प्रोवाइड कराया जाता है। और दोस्तों के साथ शेयर करने की कोशिश कीजिए ताकि हर किसी को फायदा हो सके। जिस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं आप लोग कमेंट किया कीजिएगा। सभी टाइप के क्वेश्चन इसमें मिक्स मिलेंगे, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, नवपाषाण काल के लोग द्वारा पाला गया प्रथम पशु कौन था? चार ऑप्शन आपके सामने है। नवपाषाण काल के लोगों द्वारा पाला गया प्रथम पशु की बात हो रहा है दोस्तों। बहुत से लोग इस क्वेश्चन को गलत आंसर दे देते हैं, क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ते। मैं ऑलरेडी बता दिया हूं, क्वेश्चन और एमसीक्यू क्वेश्चन को ऑप्शन एलिमिनेट करके बनाने की कोशिश कीजिए और ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए। मैक्सिमम क्वेश्चन कम समय में आपको बन जाएगा। नवपाषाण काल के लोगों द्वारा पाला गया प्रथम पशु भेड़ है। ध्यान रहे भेड़। बहुत से लोग कुत्ता लगा देते हैं लेकिन उनका आंसर गलत हो जाएगा। भेड़ is the right answer होगा दोस्तों, क्योंकि आपको बता दें कि भेड़ जो है नवपाषाण काल में पाला गया प्रथम पशु है। कुत्ता था, ध्यान दीजिएगा, कुत्ता बहुत लोग आंसर इसका देंगे, लेकिन मैं बता दूं कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मानव ने सर्वप्रथम पशु को बनाया, कौन सा पशु को पालतू बनाया था, तब आपका राइट आंसर कुत्ता होगा। क्योंकि दोस्तों कुत्ता को जो है 15,000 ईसा पूर्व में जो है कुत्ता को पाला गया था। कब पाला गया था? 15,000 ईसा पूर्व में। अगर आपसे पूछ दे कि मानव द्वारा पाला गया प्रथम पशु कौन था, तो वो कुत्ता राइट आंसर होगा, बिल्कुल 100% राइट आंसर होगा। लेकिन मैं बता दूं कि यहाँ पे 11,000 ईसा पूर्व से 9,000 ईसा पूर्व में दोस्तों ये जो है यही जो है नवपाषाण का काल है। कौन काल है ये? नवपाषाण का काल है। और इस काल में भेड़ को पालतू बनाया गया था। और लेकिन मानव द्वारा अगर पूछे कि मानव द्वारा सर्वप्रथम पालतू पशु कौन है, तो वो उसका राइट आंसर कुत्ता होगा। लेकिन नवपाषाण में पूछे दोस्तों तो नवपाषाण में आपका भेड़ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन पे आइए। सबसे पहले कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल खोजा गया था? सबसे पहले कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल खोजा गया था? उस हड़प्पा कालीन स्थल का नाम है हड़प्पा। कौन सा? Harappa. Option A correct answer होगा। ये किया गया था 1921 में, किनके द्वारा दोस्तों? दयाराम साहनी जी के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सिंधु घाटी सभ्यता अनार्य सभ्यता थी, इसका मेन रीजन क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता अनार्य सभ्यता थी, कहने का मतलब है दोस्तों यह एक शहरी सभ्यता थी। कौन सी सभ्यता थी दोस्तों? शहरी सभ्यता थी। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अनार्य का संबंध केवल शहरी सभ्यता से रहा है दोस्तों, और यही जो है सिंधु घाटी सभ्यता में मेनली जो है शहरी सभ्यता के नाम से भी बहुत फेमस था। नेक्स्ट फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे आइए। हड़प्पा की सभ्यता निम्नलिखित से संबंधित है। हड़प्पा की सभ्यता कौन से युग से संबंधित है, आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। वो युग था दोस्तों कांस्य युग। कौन सा युग था? कांस्य युग था। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युग से संबंधित है। लेकिन यहाँ पे अगर सिंधु सभ्यता की बात करें तो सिंधु सभ्यता में तांबा और टीन मिलाकर कांसा का निर्माण बहुत ही ज्यादा किया जाता था। इसी टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखने को मिलेंगे, इसलिए लास्ट तक डेली आप लोग हैबिट बना लीजिए कि जो आप लोगों के लिए स्पेशल बूस्टर के टाइप पे इस टाइप जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस चैनल पे प्रोवाइड कराया जा रहा है वो सेशन डेली देखने का, क्योंकि दोस्तों 1 से 2 बार देख लीजिएगा तो आपके दिमाग में खुद ये सभी क्वेश्चन आपके दिमाग में याद होने लगेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे। किसका पूजा करते थे? वो पशुपति के पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पशुपति के पूजा करते थे। आपको बता दें कि मोहनजोदड़ो में पशुपति की मूर्ति मिली थी दोस्तों, जिस पर शिव की आकृति जैसा एक चित्र बना हुआ था। और ये वो जो है इतिहासकार ने निष्कर्ष करके ये निकाला कि तत्कालिक समाज में पशुपति की पूजा वहां हुआ करता था। नेक्स्ट 6 नंबर क्वेश्चन पे आइए। सभी का मिक्स क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। हड़प्पा संस्कृति की मुद्राओं एवं पक्की मिट्टी की कलाकृतियों में किस पशु का चित्रण नहीं किया गया था? ध्यान रहे, वैसे पशु को आपको बताना है जिसका चित्रण नहीं किया गया था। उस पशु का नाम है दोस्तों गाय। गाय का चित्रण उसमें नहीं था। हड़प्पा संस्कृति का एक मुहर पर बहुत से उसमें चित्रित था दोस्तों, जिसमें बाघ जो है, बाघ, भैंसा, हिरन, ये सभी का चित्र वहां पे बना जो है उसमें अंकित था। लेकिन इस संस्कृति में गाय तथा घोड़े की मिट्टी की मूर्ति नहीं वहां पे था दोस्तों। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। सेवंथ नंबर क्वेश्चन पे आइए, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता के अवशेष को खोजा था? उस विद्वान का नाम क्या है? उस विद्वान का नाम है ए कनिरघम। ध्यान रहे, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। अलेक्जेंडर कनिरघम का इनका फुल फॉर्म है दोस्तों, पूरा नाम है। कभी कभी अलेक्जेंडर कनिरघम आपको एग्जाम में दिख सकता है। अलेक्जेंडर कनिरघम ने कब किया था दोस्तों? 1853। आपको वर्ष भी याद रखना होगा। 1853 ईस्वी तथा 1873 ईस्वी में हड़प्पा का सर्वेक्षण कर पूरा वस्तुएं प्राप्त किया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा अलेक्जेंडर कनिरघम के द्वारा। 8 नंबर क्वेश्चन पे आइए, भारतीय सभ्यता से जुड़ा कौन सा नाम है? भारत के सभ्यता से जुड़ा वो कौन सा नाम है दोस्तों? वो है सर अलेक्जेंडर कनिरघम का। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। सर अलेक्जेंडर कनिरघम भारतीय पुरातत्व के जनक है। नेक्स्ट अब आइए दोस्तों, अब हम लोग यहाँ से भारतीय संविधान से कुछ क्वेश्चन है वो भी देख लेते हैं, क्योंकि सभी का मिक्स क्वेश्चन सेट इस चैनल पर प्रोवाइड कराया जाता है, इसलिए लास्ट तक जरूर देखने की कोशिश कीजिएगा। गीत जना गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में किस वर्ष स्वीकृत किया गया था? फटाफट कमेंट करें। ये सभी क्वेश्चन ऑलरेडी करवाया भी जा चुका है इस चैनल पे। ये जो है दोस्तों ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा 1950 में। कब करवाया गया था जना गण मन को? 24 जनवरी, ध्यान रहे दोस्तों 24 जनवरी 1950 को, 24 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रगान के रूप में जो है स्वीकृत किया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, आपके सामने दिख रहा होगा, भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले गाया गया था। ये कब गाया गया था दोस्तों? ये गाया गया था 1911 में। ध्यान रहे 1911 में भारत का राष्ट्रगान 27 दिसंबर 1911 में ये जो है गाया गया था। ये कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन में। और आपको बता दें कि गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने इस गीत की रचना किया था। कब किया था? दिसंबर 1911 में ही जो है इनके द्वारा किया गया था। आपको ये भी याद करना होगा क्योंकि पूछ लिया जाता है। सेवंथ नंबर क्वेश्चन पे आइए, भारत का अंतिम अंग्रेज वायसराय, ध्यान दीजिएगा इंग्लिश वायसराय की बात हो रहा है। भारत का अंतिम अंग्रेज वायसराय कौन था? उस वायसराय का नाम था लॉर्ड माउंटबेटन। क्या नाम था मेरे दोस्त? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड माउंटबेटन। भारत के अंतिम वायसराय का नाम लॉर्ड माउंटबेटन था। इसका कार्यकाल क्या रहा था? 1947 से लेकर के 1948 तक रहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन, संविधान सभा के सदस्यों ने भारत के संविधान का प्रारूप तैयार किया था, वे क्या थे आपको बताना है। वे थे दोस्तों विभिन्न प्रदेश के विधानसभाओं से चयनित सदस्य थे। ठीक है, विभिन्न प्रदेश से विधानसभाओं से चयनित सदस्य ने संविधान सभा के सदस्यों को भारत के संविधान का प्रारूप तैयार किया था। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे आइए, भारत के संविधान सभा के अस्थायी सदस्य, ध्यान दीजिएगा अस्थायी की बात हो रहा है, वो कौन थे? उनका नाम था श्री सच्चिदानंद सिन्हा। 9 दिसंबर 1946 को दोस्तों, 9 दिसंबर 1946 को आयोजित हुआ था संविधान सभा की प्रथम बैठक, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी सभापति बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, 6 नंबर क्वेश्चन, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की बात हो रहा है दोस्तों, वो भी किया गया था सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। किनके द्वारा? सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, इसी टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखने को मिलेगा, इसलिए लास्ट तक जरूर देखिएगा। और जो स्टूडेंट अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, एटलीस्ट लाइक करके जो है हम लोग को मोटिवेट करें कि जो मैं हम लोग आप लोग के लिए मेहनत कर रहा हूं वो जो है सक्सेस हो रहा है। संविधान का मसौदा तैयार करने वाली समिति, उसका नाम था ड्राफ्टिंग कमेटी, बहुत फेमस था, के अध्यक्ष कौन थे? ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष की बात हो रहा है दोस्तों, डॉक्टर BR Ambedkar थे। कौन थे? Doctor BR Ambedkar. संविधान के प्रारूप के अंतिम रूप देने के लिए संविधान सभा को जो है 29 अगस्त, ध्यान दीजिएगा, 29 अगस्त 1947 को एक संकल्प पारित करके प्रारूप समिति का गठन किया गया था। इसके अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर BR Ambedkar को चुना गया था और इस समिति में अध्यक्ष सहित टोटल 7 सदस्य थे। कितने मेंबर थे? 7। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, 8 नंबर क्वेश्चन आपसे स्क्रीन पर दिख रहा होगा। संविधान प्रारूप समिति में अध्यक्ष को मिलाकर टोटल कितने सदस्य थे? देख सकते हैं क्वेश्चन जो है पूछ लिया गया है। वो टोटल कितने थे दोस्तों? मैं ऑलरेडी बताया हूं, 7 सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, निर्वाचन सभा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के चेयरमैन कौन थे? निर्वाचन सभा के चेयरमैन की बात हो रहा है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। कौन थे दोस्तों? राजेंद्र प्रसाद जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का अस्थायी सदस्य, ठीक है ध्यान दीजिएगा अस्थायी सदस्य की बात हो रहा है, वो बनाया गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। अस्थायी और अस्थायी में कंफ्यूज ना होइएगा। 11 नंबर क्वेश्चन पे आइए, भारत के संविधान को बनाने के लिए गठित संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? वो थे doctor Rajendra Prasad ji. Next question आपके सामने पूछा जा रहा है, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुआ था? संविधान सभा के पहली बैठक 9 दिसंबर 46 को हुआ था। कब हुआ था? 9 दिसंबर 46 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किया था। संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी ने किए थे। कौन किए थे? सच्चिदानंद सिन्हा जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को तैयार करने के लिए कितनी समिति का गठन किया गया था? ये टोटल समिति था 17। ध्यान रहे टोटल कितना समिति था दोस्तों? 17 समिति था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत के अंग कब तक थे? पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत के अंग 1947 तक थे। कब तक थे? 1947 तक। अब आइए दोस्तों कुछ फिजिक्स का क्वेश्चन को देखते हैं। मैं ऑलरेडी बता दिया हूं कि ये सभी जो है मिक्स क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया गया है, जिस टाइप से आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसलिए डेली हैबिट बनाइए इस चैनल से प्रत्येक वीडियो को देखने का। गति के नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? गति के नियमों का प्रतिपादन न्यूटन के द्वारा किया गया था। ठीक है, किनके द्वारा दोस्तों? न्यूटन के द्वारा। सबसे पहले महान वैज्ञानिक सर आइजैक न्यूटन के द्वारा कब किया गया था? 1687 में। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, 1687 में ये किया गया था। और ये दोस्तों गति के तीन नियमों का दिए थे। और ये सभी जो है इनका एक पुस्तक बहुत ही फेमस पुस्तक है, प्रिंसिपिया। कौन से पुस्तक दोस्तों? प्रिंसिपिया, प्रिंसिपल, उसी को प्रिंसिपल भी बोला, प्रिंसिपिया बोला जाता है दोस्तों। और उसी में ये सभी जो है उनके नियमों को डिस्क्राइब किया गया है।
सेकंड नंबर क्वेश्चन पे आइए। किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाहरी बल सक्रिय न हो। ये न्यूटन का कौन सा नियम है? बहुत बार ये क्वेश्चन करवाया गया है दोस्तों, जब असिस्टेंट लोको पायलट का क्लासेज आप लोगों के लिए चल रहा था। तो ये न्यूटन गति के प्रथम फर्स्ट नियम को फॉलो कर रहा है, उसी को उल्लेख कर रहा है, ठीक है। न्यूटन गति के प्रथम नियम के अनुसार किसी भी स्थिर या गतिशील वस्तु की स्थिति और दिशा में तब तक कोई परिवर्तन नहीं होता जब तक उस पर कोई बाहरी बल कार्य ना कर रहा हो। और द्वितीय नियम तो आपको पता ही है, F बराबर A में द्वितीय नियम से आया है। और तृतीय नियम क्या है दोस्तों? प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। ये तीनों नियम आपको याद होना चाहिए अगर आप लोग गवर्नमेंट सेक्टर का प्रिपरेशन कर रहे हो तो। थर्ड नंबर क्वेश्चन पे ये, प्रत्येक क्रिया के समान व विपरीत प्रतिक्रिया होती है, न्यूटन गति के कौन सा नियम है? फटाफट कमेंट करें। ये है तृतीय नियम, थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन पे आइए। एक गतिशील बस में अचानक ब्रेक लगाने से सवारी आगे की ओर झुक जाती है, नियम का पालन करता है। ये कौन से नियम का पालन करता है? ये न्यूटन गति के फर्स्ट नियम को पालन करता है। न्यूटन गति के फर्स्ट नियम के अनुसार प्रत्येक वस्तु अपनी स्थिति जब तक बनाए रखती है जब तक उस पर कोई बाहरी बल कार्य ना करे। दोस्तों ऑलरेडी ये सभी करवाया। हाँ, आज ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन पे, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है? गुरुत्वाकर्षण नियम के आविष्कारक है न्यूटन। कौन है दोस्त? न्यूटन। 8 नंबर क्वेश्चन पे आइए। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? सार्वत्रिक नियम की बात हो रहा है दोस्तों, ये जो किया गया है उस साइंटिस्ट का नाम है न्यूटन। कौन है दोस्तों? न्यूटन। 10th number question पे आइए। RRB JE का क्लास है दोस्तों, यहाँ पे नाइट में होता है, नाइट में स्पेशल वीडियो आप लोगों के लिए प्रोवाइड होता है, वो भी जरूर देखिएगा अगर आप लोग RRB JE का भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो। व्यक्ति का भार उस लिफ्ट में अधिक होगा जो ऊपर की ओर त्वरित होगा। कब दोस्तों? ऊपर की ओर त्वरित होगा तब जो है वस्तु का भार लिफ्ट में अत्यधिक होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, ये 12 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है जब, किसी भी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है कब? जब वेग का मान और दिशा दोनों नियत हो। ठीक है, किसी भी पिंड का वेग समान होगा जब पिंड के वेग का मान और दिशा दोनों जो है स्थिर हो, कांस्टेंट हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ये 17 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों कि यदि पृथ्वी के उपग्रह कक्षा दीर्घवृत्ताकार होती है तो दीर्घवृत्त का तल क्या होगा? तो उस वक्त दीर्घवृत्त का तल क्या होगा? तो दीर्घवृत्त का तल दोस्तों पृथ्वी के केंद्र से जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। यदि पृथ्वी का कोई उपग्रह दीर्घवृत्ताकार कक्षा में घूमेगा तो पृथ्वी का केंद्र कक्षा के एक फोकस पर होगा, अर्थात हम लोग कह सकते हैं दोस्तों कि दीर्घकाल का तल पृथ्वी के केंद्र में जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, स्प्रिंग का कठिनाई है, स्प्रिंग का कठिनाई क्या है दोस्तों? स्प्रिंग की भारवाहिता का धारिता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, जी की यूनिट क्या है? जी की यूनिट आपको बताना है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, गुरुत्वाकर्षण नियतांक का। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर को कमेंट करेंगे। जी की यूनिट क्या है? जी की यूनिट है newton metre square per kilogram square. ठीक है, जी की यूनिट है newton metre square per kilogram square, याद कर लीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, बल का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक होता है दोस्तों kilogram metre per second square. Unit को ध्यान में रखिएगा इस टाइप के क्वेश्चन में, क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। बल बराबर आपको पता है कि द्रव्यमान गुणित त्वरण होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, एक माइक्रोन बराबर क्या होता है? न जाने ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है। एक माइक्रोन बराबर क्या होता है? एक माइक्रोन बराबर 0.001 mm होता है। ध्यान दीजिएगा कितना, 0.001 mm होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा जा रहा है, तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है? सभी लोग जानते होंगे तापमान का एसआई मात्रक केल्विन होता है। ध्यान दीजिएगा, बहुत लोग कैलोरी भी बोल देते हैं, केल्विन होगा। तापमान का एसआई मात्रक केल्विन होगा दोस्तों, जबकि सामान्यतः इसे -273 डिग्री सेंटीग्रेड में व्यक्त किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, एक जेट इंजन किस सिद्धांत पे कार्य करता है? एक जेट इंजन जो है दोस्तों कौन से सिद्धांत पे कार्य करता है? उस सिद्धांत का नाम है रेखीय संवेग संरक्षण। और ये है दोस्तों न्यूटन गति के तृतीय नियम, थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन को फॉलो करता है। रॉकेट हो या जेट इंजन हो, न्यूटन के गति के तृतीय नियम तथा रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, गतिमान वस्तु में होती है। गतिमान वस्तु में क्या होती है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो आपको पता है कि गतिमान वस्तु में गतिज ऊर्जा होती है। कौन सी ऊर्जा? गतिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा क्या होती है? चलती हुई गाड़ी में बैठे हुए आदमी की ऊर्जा जो पूछा जा रहा है उसमें दो ऊर्जा लगता है। कौन सी ऊर्जा? स्थितिज और गतिज ऊर्जा। गतिज और स्थितिज ऊर्जा दोनों होता है। क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि मैं बता दूं कि चलती हुई गाड़ी में बैठे आदमी में गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों होती है। बैठा हुआ आदमी व्यक्ति सीट के अपेक्षा विरामावस्था में रहता है, इसलिए स्थितिज ऊर्जा तथा उस व्यक्ति के शरीर के ऊपर का हिस्सा सीट के सापेक्ष गति में रहता है। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि बैठे हुए आदमी का जो है दोनों ऊर्जा लगता है, गतिज एवं स्थितिज दोनों। अब दोस्तों हम लोग केमिस्ट्री से कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि सभी का मिश्रण सेट आप लोगों के लिए इस चैनल पे प्रोवाइड कराया जाता है। क्या क्वेश्चन बोल रहा है दोस्तों? विद्युत रूप से परमाणु क्या है? क्या क्वेश्चन में है? विद्युत रूप से परमाणु उदासीन होता है। क्या होता है? उदासीन। परमाणु विद्युत रूप से उदासीन होता है क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन की संख्या इक्वल होती है, समान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, आवर्त सारणी का दीर्घ रूप निम्नलिखित के फलन के रूप में तत्व गुणधर्म पर आधारित है। और ये है परमाणु क्रमांक पर आधारित है। किस पे? परमाणु क्रमांक पर, सॉरी परमाणु क्रमांक परमाणु संख्या पे आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, fourth number question, sodium chloride में क्या होता है? सोडियम क्लोराइड में वैद्युत संयोजी बंधक होता है। कौन सा? NaCl की बात हो रहा है दोस्तों। NaCl में वैद्युत संयोजक इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे ये 6 नंबर क्वेश्चन, फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयोजकता क्या होती है? फेरिक ऑक्साइड में लोहे की संयोजकता +3 होती है, क्योंकि दोस्तों फेरिक ऑक्साइड का क्या होता है फॉर्मूला Fe2O3 होता है, और इसमें एक अकार्बनिक यौगिक है जिसमें दोस्तों फेरिक ऑक्साइड का क्या है Fe3+ ion की है दोस्तों, और इसकी संयोजकता +3 है, वही चीज की बात हो रहा है, +3 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, 8 नंबर क्वेश्चन, रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट कौन सा है? रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट का नाम है अणु, वो उसका नाम है क्या है दोस्तों? अणु। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, किसी तत्व की परमाणु संख्या, किसी भी तत्व की परमाणु संख्या क्या है? ये नाभिक में प्रोटॉन की संख्या है। किसी भी तत्व की परमाणु संख्या नाभिक में प्रोटॉन की संख्या है। अब हम लोग दोस्तों कुछ बायो का क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है बायोलॉजी का, सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान का केंद्र कहाँ स्थित है? कौन से? सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान का केंद्र है दोस्तों हैदराबाद में। कहाँ है? हैदराबाद। याद कर लीजिएगा, सेलुलर और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी जो है हैदराबाद में स्थित है, जो कि आंध्र प्रदेश में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, second number question, centre for DNA fingerprinting and diagnostics, CDFD के फुल फॉर्म है क्या है? Centre for DNA fingerprint and diagnostic कहाँ स्थित है? ये भी जो है हैदराबाद में है। कहाँ है? हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई है। प्रोटीन के निर्माण में किसका आधारभूत इकाई है दोस्तों? अमीनो अम्ल का। प्रोटीन के निर्माण में अमीनो एसिड होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 नंबर क्वेश्चन, अनुवांशिकी उत्परिवर्तन इनमें होता है। अनुवांशिकी उत्परिवर्तन किसमें होता है? क्रोमोजोम में होता है। किसमें? क्रोमोजोम में, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन कॉर्नबर्ग के द्वारा किया गया था। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन दोस्तों कॉर्नबर्ग के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? 1959 में किया गया था और इसके लिए इनको नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, मानव शरीर में क्रोमोजोम की संख्या कितनी होती है? मानव शरीर में क्रोमोजोम की संख्या 46 होती है, ठीक है। और इसका अगर जोड़ा की बात बोल दे दोस्तों तो कितना हो गया, 23 जोड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मानव कोशिका में कितने गुणसूत्र उपस्थित होते हैं? तो ये हो जाएगा 23 जोड़ा 23 युग्म, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, आज का सेशन यहीं पे समाप्त किया जाता है। I hope आप लोग इस सेशन को अच्छे तरीका से एंजॉय करते हुए स्टडी किए होंगे। ठीक है, इसी तरीका से आपको डेली चैनल पे वीडियो प्रोवाइड होता है। इस टाइप के वीडियो देखने के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों, एक लाइक कर दीजिए दिल से। और इसका पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगा दोस्तों। ठीक है, और जो अभी तक स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन जरूर ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट कमेंट करते रहते हैं कि यहाँ पे उनका नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाता है, वीडियो अपलोड होता है उसका। घंटी का बेल आइकन ऑन रहेगा तभी चैनल पे जो भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड होता है उसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचेगा। और लास्ट में मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, जो स्टूडेंट लाइक नहीं किए लाइक करके अपने दोस्तों के साथ या व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करने की कोशिश करें, ताकि मैं समझूं कि जो मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं वो जो है सक्सेस हो रहा है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।